आज हम बात करेंगे UPSC, CSC, Mains, Zoology के बारे में देखे कई सारे optional subject हैं जो कई सारे experience लेते हैं लेकिन Zoology में pros और cons क्या हैं पहले बात करते हैं pros की pros ये हैं Zoology में कि बहुत कम लोग इसको opt करेंगे यानि जिसमें पढ़ा हुआ है वो ही इसको opt करेगा बागे history, geography, politics, economics, anthropology काफी students इसको लेते हैं तो Zoology में marking अच्छी हो सकती है अगर content अच्छा लिखा हुआ है तो वाजे देखते है step by step इसका syllabus क्या है तो सबसे पहले बात करते हैं paper first की और इसका syllabus देखते हैं क्या है देखिए पहला है non core data and core data याने इसके अंदर क्या-क्या हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले बात करते है classification and relationship of various phyla up to subclasses इसके अंदर a silomate और silomate होता है तो बात करते हैं कि silomate में क्या-क्या पढ़ेंगे हम देखिए silom का मतलब होता है cavity एक परकार का छिद्र जो कि ग्रीक वर्ड कोलिया से लिया गया है और तो सबसे पहले बात करते हैं ए-silom के बारे में ए-silom ऐसे animals होता है जिसे flatworms जिनमें कोई cavity नहीं होती है जिनमें कोई body cavity नहीं होती है और जो semi-solid mesodermal tissue उनका gut और body के between पाया जाता है अगर बात करें सीलोम की तो सीलोम is the main body cavity in most animals and is positioned inside the body to surround and contain the digestive tract and other organs तो इसके अंदर जो भी चीज़े animals आएंगे तो उसमें जैसे mollusk आएगा इसके अंदर जो remain रहते हैं undifferentiated अगर बात करें इसके अंदर हम दूसरा क्या पढ़ेंगे इसके अंदर हम पढ़ेंगे protostorms के बारे में और deuterostorms के बारे में देखिए protostorms की बात करें तो इसमें mouth जो होता है वो develop होता है blastospore से और अगर बात करें deuterostorms की तो यहाँ पर annus जो होता है वो develop होता है blastospore से अगर बात करें कि blastospore क्या होता है देखिए, an opening into archenteron during the embryonic stage of an organism तो यह what is archenteron यह rudimentary, elementary cavity होती है जो embryo में होती है gastrula stage में यह gastrula, blastrula यह सब बात करेंगे आगे हैं तो अगर बात करें कि what is gastrulation gastrulation is a phase early in the embryonic development of most animals during which the single layered blastrula is reorganized into a multi-layered structure known as gastrula उसके बाद हम बढ़ेंगे bilateria और radiata के बारे में तो what is bilateria? इसको बोल सकते हैं कि triploblast इसमें animals होते हैं जिनकी bilateral symmetry होती है और इनमें head याने anterior, tail, posterior और as well as back जिसको dorsal बोलते हैं होता है अब बात करते हैं radiata के बारे में इसको हम radiates भी कहते हैं और इतिहासी गुरूप से taxonomic rank में इसको classification किया गया है इनमल्स इसके अंदर readily symmetric होते हैं body plans इनका होता है उसके बाद हम पढ़ेंगे status of protesta फिर बात करेंगे पैराजोगा के बारे में चलिए बात करते हैं what is पैराजोगा पैराजोगा होता है animals sub kingdom के अंदर आता है यह जो include करता है organisms को और phyla porifera यानि पोरिफेरा phyla के जतने भी organism होते हैं वो उसके अंदर हम बात करेंगे पैरा जोगा के बारे में जैसे प्लेको जोगा इस्पोंड जो होते हैं वो most well known होते हैं पैरा जोगा में और ये aquatic organism होते हैं जो जल में पाया जाते हैं और कई सारी approximately 15,000 के आसपास species worldwide इसकी हैं उसके बाद हम बात करेंगे onicophora और hemicodida के बारे में और symmetry देखिए अगर बात करें onicophora के बारे में तो इसको commonly हम कहते हैं velvet worms या फिर ambiguously इसको कहते हैं peripetus जो कि is a phylum of elongated soft-bodied many-legged paraanthropods अगर बात करें hemicodida के बारे में तो इस phylum of marine deuterus storm animals जिसको हम समानता sister group of echinoderm कहते हैं उसके बाद बात करेंगे हम protozoa के बारे में इसको locomotion कैसे होता है इसका nutrition एनी portion कैसे होता है इसके अंदर reproduction कैसे होता है इसमें sex क्या होता है उसके बाद बात करेंगे हम general features and life history of paramecium उसके बाद बात करेंगे monocyst के बारे में plasmodium and leishmania फिर बात करेंगे पॉरी फेरे के बारे में इसमें इसका स्क्लेटन कैसा होता है इसमें इसका कैनाल सिस्टम कैसा होता है और इसमें इसका कैसा होता है रिप्रोडक्शन आगे बात करें तो आगे आता है हमारा नाडेरिया इसमें बात करेंगे polymorphism के बारे में defensive structure and their mechanism के बारे में बात करेंगे फिर बात करेंगे हम coral reefs के बारे में और उनका formation कैसा होता है और फिर उनका बात करेंगे metagenesis के बारे में उसके बात करेंगे हम general features and life history of Ovelia and Aurelia फिर बात करेंगे हमारा जो टॉपिक आएगा वो होगा Platy Helminth के बारे में यहां बात करेंगे हम केस का जो परजीविक जो Adaptation है वो देखेंगे फिर इसमें कुछ हम General समानी फीचर देखेंगे जैसे Life History of Fasciola, Tynia and their Pathogenic Symptoms फिर बात करेंगे हम निमेथे 1130 के बारे में इसके अंदर General Features Life History के बारे में बात करेंगे Parasitic Adaptation of Ascaris and Vacheria फिर बात करेंगे हम Analida के बारे में इसमें Siloam, Metamerism कैसी होती है Modes of Life in Polychaids यानि किस तरीके से Life होती Polychaids का फिर बात करेंगे हम General Features of Life History of Nearest Earthworm and Leech के बारे में उसके बाद फिर हमार आता है Orthopoda यहां बात करेंगे Larval Forms and Parasitism in Crustacy Vision, Respiration in Orthopods जैसे Pran, Cockroach, Scorpion A.T.C. के बारे में फिर बात करेंगे Modification of Mouth यानि किस तरीके से इनका जो Mouth है उसका Modification हुआ है पार्ट्स का इसमें Insects आते हैं जैसे Cockroach, Mosquito, Housefly, Honeybee and Butterfly के बारे में और उसके बाद बात करेंगे Metamorphosis के बारे में Insect and its Hormonal Regulation, Social Behavior of Epis and Termites के बारे में फिर बात करेंगे हम Molluska इसकी Feeding कैसे होती है किस तरीके से इसमें Respiration होता है, Locomotion कैसे होता है इसके General Features Life History of Lamellidins के बारे में बात करेंगे Pylia और, sorry, Pylia और Cepia के बारे में बात करेंगे फिर बात करेंगे हम Tauracin and Detauracin in Gastroports के बारे में उसके बाद हमारा Term आता है जो टॉपिक आएगा वो आएगा Echinodermata यहाँ भी बात करेंगे हम Feeding के बारे में Asteriasis के बारे में बात करेंगे अगर उसके बाद बात करेंगे हम Proto Chaudata के बारे में यहाँ बात करेंगे हम Origin of Chaudates के बारे में कि किस तरीके से Origin हुई Chaudates की General Features and Life History of Branchiostroma and Hard Mania फिर बात करेंगे हम Pisces के बारे में यहाँ पे किस तरीके से पुरकला में रेस्पारशन होता है और लायों को त्येस्ट अएंड माईग्रिषिंगन किस तरिए से हूता है फिर बात करेंगे اम आ वरे और जनेंगे। क्या होते हैं अ क्या होते हैं ले जहाँ होते हैं हम जानेंगे। और parental care के बार हम बात करेंगे किस तरह के से pedomorphosis होती है इनकी फिर बात करेंगे हम reptilia के बारे में reptiles इसमें आएंगे किस तरह के से इनकी origin होती है कैसा इनका skull type होता है किस तरह के स्टेटस of sphenodon और crocodiles के बारे में जानेंगे उसके बाद हम बात करेंगे Abes के बारे में, Abes में words आते हैं, तो words का कौन, किस तरीके से origin होता है, इनका flight का क्या adaptation mode रहता है, और उनका क्या aggression रहता है, तो सारे चीज़े को जानेंगे हैं, फिर बात करेंगे हम mammal या क्या बारे में, इसके अंदर mammals आते हैं, और उनकी origin कैसे होती है, उनका क्या detention होता है किस तरीके से general features of जो अंडे देते हैं mammals उनके होते हैं pouched mammals कौनकों से होते हैं जिनका pouch होता है especially aquatic mammals कौन से होते हैं primates क्या क्या होते हैं कौन कौन से होते हैं उनके features जा 낸नेंगे हम उसके बाद बात करेंगे हम endocrine glands के बारे में तो ये वे गरंथियां होती है जो hormones को release करती है और अगर बात करेंगे हम exogrand के बारे में तो वो ऐसी गरंथियां होती हैं जो enzymes को release करती है तो endogrand के बारे में pediatric gland, thyroid gland parathyroid, adrenal, pancreas gonads ये सबाते हैं और किस तरह के से इनका interrelationship होती है वो जानेंगे उसके बाद बात करेंगे हम comparative functional anatomy of various systems in vertebrates जैसे integument और उसके derivatives के बारे में बात करेंगे endoskeleton, locomotory organs और digestive system के बारे में बात करेंगे उसके बाद बात करेंगे हम respirator system के बारे में, circulator system including heart and aortic arches के बारे में और urino genital system, brain and sense organs के बारे में बात करेंगे तो दोस्तो आज के लिए इतना ही, अगले वाले part में हम deal करेंगे ecology कि क्या-क्या हम पढ़ेंगे zoology optional mains में ecology के अंदर यहां से सुरू होगा interesting, तो thank you very much, thank you